एक दुखत समाचार जो बिलकुल सत्य है आज रात्री नौ बज के बीस मिनिट पे उन्होंने अंतिम सांस ली है एम्स में वो बढ़ती थी और ये भी सत्य है कि उनके जाने का दिन भी वो दिन हुआ जो छट का नहाय खाये है छट के तेवहार कई लोग सारदा सिनाजी के गीत के साथ ही मनाते हैं और वो उसी छट के दिन उन्होंने संसार छोड़ा है अभी यहां पर पुरा परिवार है कल सुबह यहां से मैं सबको यह सूचना करना चाहता हूँ कि कल सुबह 49 की फ्लाइट से वो परिवार उनका उनके शरीर को ले करके पटना जाएगा और पटना में उनकी अंतेष्टी होगी बाकी वहां कल होगी या परिवार सुबह होगी इसकी सूचना दे दी जाएगी कि सायद परसों ही सुबह सुबह उनका अंतेष्टी पटना में होगा कल उनका पार्थिव शरीर अंतीम दर्सन के लिए भी पटना में बारा बजे के बाद रखा जाएगा झाल